देश के संसाधनों पर पहला हग माइनोरिटी का है अलप संख्यकों का है और उसमें भी मुसलमानों का है अब कॉंग्रेस कह रही हैं कि आबाई आबादी तै करेगी कि पहला का हग किसका होगा यानि क्या अब अलप संख्यकों का हग कॉंग्रेस कम करना चाहती है क्या आबादी के हिसाब से ही अप्तै होने वाला है तो पहला हग किसका होगा भर अबादी किसकी ज़्यादा है जहां आबादी के हिसाफ हग मिलेगा किया तो क्या आलप संक्रिकों कौंग्रेस तकर हटाना चाहती ہے क्या कल से कौंग्रेस ने एक अलग लाप अरा अपना शुरू कर दिया है ये कौंग्रेस के नेता कहते है जितनी आबादी उतना हग मैं कहता हूँ इस देश में अगर सबसे बड़ी कोई आबादी है तो वो आबादी गरीब है और इसलिए मेरे लिए गरीब ही सबसे बड़ी आबादी है और गरीब का कल्यान यही मेरा मकसद है मैं सोच रहा था कि पुर्व प्रधान मंतरी मनमोंसी जी क्या सोच रहे होंगे भारत के पुर्व प्रधान मंतरी मनमोंसी जी तो कहा करते थे कि देश के सोसाधनों पर पहला हग माइनोरिटी का है, अलपसंख्यकों का है और उसमें भी मुसलमानों का है आप कॉंगरेश कह रही हैं कि आबाओबादी तै करेगी कि पहला का हग किसका होगा यानि क्या अब अलपसंख्यकों का हग कॉंग्रेस कम करना चाहती है क्या और आबादी के ही अहसाब सही अपतै होने वाला है तो पहला हक किसका होगा भाई किसका होगा आबादी किसकी ज्यादा है किसका हग होगा जड़ा कॉंग्रेज वाले स्पष्टा करें क्या आबादी के हिसाब से हग मिलेगा क्या तो क्या आलप संख्यों को कॉंग्रेज हटाना चाहती है क्या तो क्या सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदू अब आगे बढ़कर अपने सारे हग ले ले क्या मेरे परिवार जनो मैं पिछले कापी समय से कह रहा हूँ और फिर आज दोरा रहा हूँ कि कॉंग्रेज पार्टी को अब कॉंग्रेज के लोग नहीं चला रहे हैं कॉंग्रेज के बड़े बड़े नेता मुंग पे ताला लगा के बैटे हैं न उनको पूछा जाता है न वो यह सब देख करके बोलने की हिम्मत करते हैं अब तो कॉंग्रेज को आउट्सोर्स कर दिया गया है कॉंग्रेज को अब ऐसे लोग चला रहे हैं परदे के पिछे लोग ऐसी कमाल कर रहे हैं ऐसे खेल खेल रहे हैं जो देश विरोधी ताकतों से मिले हुए है